Hello and welcome to online concept. तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं Bihar पुलिस ऑनलाइन रिक्रूटमेंट के लिए बात करने वाले हैं, जिसके अंदर पोस्ट आया है कांस्टेबल के लिए। तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले इस वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि इसमें मैं आपको important date, eligibility, age limit, qualification सभी कुछ आपको अच्छे से बताने वाला हूँ। वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, वीडियो अच्छा लगेगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर भी कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक कर ही लीजिए, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले हम बात करें इंपॉर्टेंट डेट का, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है कि आपको इंपॉर्टेंट डेट पता होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का ऐसा फॉर्म होता है कि छूट जाता है, तो वो उससे पहले आप याद रखो कि लास्ट डेट क्या है, उससे पहले हो सके तो फॉर्म को भी आप भर लो, ठीक है। तो एप्लीकेशन जो स्टार्ट हो चुका है तेरह तारीख से ही स्टार्ट हो गया था, तेरह नवंबर से ही, जिसका लास्ट डेट याद रखिएगा चौदह तारीख, मतलब एक मंथ आपको मिलने वाला है। तो एक मंथ के अंदर आप जितना हो सके पहले इस फॉर्म को भर लीजिए, ठीक है। लास्ट डेट आपको पे करने का भी सेम ही डेट रखा गया है, अगर फॉर्म भर रहे हैं उसी समय आप पेमेंट भी कर लीजिएगा। exam date बहुत ही जल्दी आपको notification मिलने वाला है, तो इंतजार कर सकते हैं exam date का। नेक्स्ट बात करें पोस्ट का नाम बात करें तो कांस्टेबल और जीडी के लिए ये पोस्ट आ चुका है। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग वैकेंसी डिटेल, तो 8415 पोस्ट वैकेंसी इसमें खाली है, तो इसके लिए आप वैकेंसी रिक्रूटमेंट आ चुका है। देख सकते हैं इसमें जनरल के लिए अलग है, ईडब्ल्यूएस के लिए, बीसी कैटेगरी के लिए, ईबीसी के लिए, बीसी फीमेल्स के लिए, एसटी एससी के लिए, सभी कुछ हमें देख सकते हैं पूरा टोटल अलग अलग कैटेगरी में डिफाइन भी कर दिया गया है। नेक्स्ट एलिजिबिलिटी का बात करें तो टेन प्लस टू आपके पास होना चाहिए, मतलब कि आपका ट्वेल्थ कंप्लीट हो जाना चाहिए। साथ में एज लिमिट भी देखिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अट्ठारह साल से लेकर पच्चीस साल तक के बीच में आपका एज होना चाहिए। ये कैलकुलेट किया जाएगा कैसे, एक अगस्त 2020 से स्टार्ट हो जाएगा, कैलकुलेट यहाँ से किया जाएगा, ठीक है। अठारह साल से पच्चीस साल के बीच में है, तो इस फॉर्म को आप भर सकते हैं। नेक्स्ट बात करें, काफ़ी इंपॉर्टेंट फिजिकल एलिजिबिलिटी भी देखा जाएगा, जिसमें अगर आपका हाइट इस बिलोंगिंग पे है, जैसे कि मेल का बात करें, फीमेल का बात करेंगे, चेस्ट का बात करेंगे, रनिंग एलिजिबिलिटी देख लीजिए, आपको छः मिनट में आपको 1.6 किलोमीटर रन कर लेना है, और फीमेल का बात करें तो पाँच मिनट में आपका एक किलोमीटर का रन कर लेना है। उसके बाद गोला जो फेंका जाता है उसके अंदर होगा। उसके बाद बात करें हम लोग तो लॉन्ग जंप के अंदर भी चार फीट और तीन फीट, फीमेल में तीन फीट और मेल में चार फीट होगा। ये सब है आपके साथ होने वाला है आपका जब आपका फिजिकल एग्जाम होगा तब, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ी का बात करेंगे तो जनरल के लिए, ओबीसी के लिए और जितने भी अदर स्टेट के स्टूडेंट वो भी फॉर्म भर सकते हैं, तो उनके लिए चार सौ पचास रुपये लगेगा। अगर आप S C S T category से आते हैं तो एक सौ बारह रुपया लगने वाला है आपको, ठीक है। आप ऑनलाइन पे कर सकते हैं बिल्कुल। ये था कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी इस वीडियो में। कोई भी इस रिलेटेड कोई भी आपको क्वेरीज है तो नीचे कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं, मैं उसका जल्द से जल्द जवाब देने का कोशिश करूंगा। मिलते हैं लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.